दोस्तों नमस्कार आज हम आपको पिछले वीडियो के आगे का भाग दिखाएंगे तो ज्यादा कुछ ना कहते हुए आईए चलते हैं वीडियो देखते हैं दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये जो पोधा है ये बैंगन का पोधा है पहले ये छोटे ग्रो बैग में था अब इसे हमने सबजियों और फलों के टोकली में ट्रांसफर कर दिया है आप देख सकते हैं सिफ्ट करने के बाद कितना बड़ा हुआ है ये करीब पांच फिट का लंबा हो चुका है दोस्तों और पोधा काफी मोटा भी और देखिए बहुत लंबा भी हुआ है जबरजास्त पोधा हुआ है और इसमें अब फल आना सुरू हुआ है बहुत ही ज्यादा एक एक कोधे में आट आट नो नो बैंगन आ रखा है और ये जो बैंगन है ये भरवा बैंगन है छोटे छोटे ही होते हैं ये करीब देखिए इसमें हमने किचन वेस्ट खात दिया है घर का बना हुआ हमने बाहर से यूरिया बगरा बिल्कुल नहीं दिया है और जिससे की काफी पावर मिला है ओधों को और देखिए फूल और जो फल बैंगन छोटे बड़े दिख रहे हैं देखिए कितने बड़े बड़े बैंगन वो आ रखा है दोस्तों आप चाहे तो अपने घर के छत पर बरमदा या बालकोनी कहीं भी थोड़ी सी जगह हो तो आप इस तरह से फलों के टोक्लियों में आप सबजी बगरा उगा सकते हैं इस पोधे में देखिए करीब नौनो बैंगन है बीच बीच में दोस्तों इसको खुदाई करना पड़ता है खुदाई के साथ साथ थोड़े थोड़े मिट्टी भी देना पड़ता है और यूरिया खाद के बजाई कीचन वेस्ट खाद देना पड़ेगा ये देखिए बैंगन आज तोड़ रहे हैं कितना ताजा कितना बढ़िया घर का बैंगन आज तो लगता है ये छोटी सी टोकरी भर जाएगी बैंगनों से दोस्तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कॉमेट भी कीजिएगा और वाट्स अप फेस्बूक के मध्यन से अपने दोस्तों को सेर भी कीजिएगा और वीडियो के नीचे जो लाल लंग का बटन है उसे जरूद दबाईएगा वो सब्सक्राइब का बटन एक बार दबाने से जब भी हम आपको नया नया वीडियो देंगे तो सबसे पहले आपको ही देखने को मिलेगा पोधों में अगर कीडा बगरा लग जाता है पत्तों में या नीचे गमले के आसपास पोधों के नीचे अगर आ जाए खीडा मोखोडा तो आप नीम की फ़ली वगर दे सकते हैं नीम की फ़ली देने से कीड़े नहीं लगते है और पत्तों में एक तरब का पाउडर आता है जो नर्शरी में मिलेगा आप उसकी छिड़काव नीचे से उपर की और छिड़काव कर सकते हैं दोस्तों लाइक और शेर जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि नया विडियो आपको नय नय तुरंत देखने को मिले कितना जबरजस्त गैंगन आया है देखिए एक टोकरी बिल्बिल टोकरी भर गया दोस्तों विडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करें